नए साल में बिहारवासियों को महंगाई काफ़ी ज़्यादा सताने वाली है, क्योंकि बिहार में अब बिजली की कीमत आसमान छुएगी। नए साल से ही बिजली की कीमत प्रति यूनिट बढ़ाई गई है और अब घरेलू उपभोक्ताओं को बिजली की कीमत दो दशमलव पाँच छः रुपये से तीन दशमलव चार जीरो रुपये प्रति यूनिट ज़्यादा देना पड़ेगा। यानी कि लगभग चार रुपये प्रति यूनिट बिजली की दर में बढ़ोतरी होने वाली है और इसका सीधा असर आम लोगों की आर्थिक स्थिति पर पड़ेगा और बिजली की खपत पर ज़्यादा पैसे चुकाने पड़ेंगे। इतना ही नहीं, बल्कि वैसे उपभोक्ता जो बिजली की खपत के लिए फिक्स्ड चार्ज देते हैं, उन्हें अब मौजूदा फिक्स्ड चार्ज से दोगुना पैसे देना पड़ेगा। तो वहीं पर शहरी इलाकों में यही फिक्स्ड चार्ज ढाई गुना ज़्यादा बढ़ जाएगा। शहरी क्षेत्र के उपभोक्ताओं के लिए फिक्स्ड चार्ज के दर एक सौ अस्सी रुपये से लेकर चार सौ रुपये तक बढ़ाने का प्रस्ताव दिया गया है। मौजूदा समय में एक सौ बावन यूनिट बिजली खर्च करने पर उपभोक्ताओं को एक सौ रुपये चार्ज देना पड़ता है, लेकिन जब नया नियम लागू हो जाएगा तो ये बढ़ाकर लगभग ढाई सौ रुपये के आसपास होगा। यानी कि मुख्य रूप से बात यही है कि अब नए साल में बिहार के लोगों को बिजली बिल ज़्यादा देना पड़ेगा, चाहे वो शहरी इलाके के लोग हों या फिर सुदूर ग्रामीण इलाके के लोग, दोनों ही क्षेत्रों के लोगों को बिजली बिल की ज़्यादा कीमत चुकानी पड़ेगी। इस वीडियो में हम आपको सब कुछ विस्तार से बताएंगे कि आखिर बिजली कंपनी ने बिजली बिल में इतना ज़्यादा इजाफा क्यों किया है और इसके साथ साथ ये कब से लागू होगा, क्या बिजली विभाग ने भी इस प्रस्ताव को मान लिया है, सब कुछ आपको इस वीडियो में विस्तार से बताया जाएगा। उससे पहले नमस्कार, मैं नेहा चौधरी कैमरा पर्सन विशाल के साथ और आप देख रहे हैं जनता जंक्शन। नए साल में बिजली की दर बढ़ने से बिहार वासियों को काफ़ी ज़्यादा परेशानी का सामना करना पड़ सकता है और अब बिजली बिल सीधी दो गुना बढ़ जाएगा। यानी कि मौजूदा समय में अगर किसी घरेलू उपभोक्ता की बिजली की कीमत दो सौ रुपये आ रही है तो अब वहीं ये सीधे चार सौ रुपये यानी कि डबल हो जाएगा। ये सूचना बिजली विभाग की तरफ से जनहित में जारी कर दी गई है। इस बारे में बिजली कंपनी की तरफ से विद्युत विनियामक आयोग को प्रस्ताव भेजा गया है, जहां पर लिखित रूप से ये दर्ज किया गया है कि कंपनी बिजली की कीमत में दो दशमलव पाँच छः रुपये से लेकर तीन दशमलव चार जीरो रुपये प्रति यूनिट का इजाफा करना चाहती है और ये बढ़ोतरी शहरी और ग्रामीण दोनों ही इलाकों के लोगों पर लागू होगा। हालांकि शहरी क्षेत्र के लोगों को ग्रामीण क्षेत्र के लोगों की तुलना में ज़्यादा बिजली बिल देने की बात कही गई है। अब शहरी क्षेत्र के लोगों को लगभग ढाई गुना ज़्यादा बिजली बिल देना पड़ेगा। ये इस साल की सबसे बड़ी चुनौती है। बिजली बिल में दो गुना की बढ़ोतरी बिहारवासियों के लिए सबसे बड़ी बात है। हालांकि बिजली कंपनी की तरफ से भेजे गए प्रस्ताव को फिलहाल विद्युत विनियामक आयोग ने स्वीकार कर लिया है, लेकिन इस बारे में आने वाले 20 तारीख से सुनवाई की प्रक्रिया शुरू कर दी जाएगी। यानी कि बिजली कंपनी ने अपनी तरफ से जो प्रस्ताव विद्युत विनियामक आयोग को भेजा है, उस बारे में 20 जनवरी से सुनवाई होगी और सुनवाई में आम लोगों को शामिल किया जाएगा। यानी कि बिजली की खपत करने वाले उपभोक्ताओं को इस बारे में अपना पक्ष रखना होगा कि क्या वो बिजली दर में बदलाव को लेकर सहमत हैं या फिर इस बारे में उनका क्या पक्ष है। इन सभी बातों को 20 जनवरी से सुना जाएगा और उसके बाद ही इस विषय पर एक ठोस फैसला लिया जाएगा। हालांकि जब बिजली कंपनी ने विद्युत विनियामक आयोग को प्रस्ताव भेजा है तो इस बारे में कुछ न कुछ फैसला जरूर होगा और बिजली की कीमत बढ़ेगी, लेकिन जब सुनवाई होगी तो उसमें शायद कुछ कम किया जा सकता है और शायद बिजली कंपनी बिल में थोड़ा कम इजाफा करेगी। हालांकि ये तो सुनवाई के बाद सामने आ ही जाएगा। फिलहाल 20 जनवरी से लेकर सुनवाई की प्रक्रिया शुरू कर दी गई है और सबसे पहली सुनवाई वाल्मीकि नगर में रखी गई है जो कि 20 जनवरी को है। इसके बाद 24 जनवरी को कैमूर में जन सुनवाई की प्रक्रिया पूरी की जाएगी। इसके बाद 27 जनवरी को भागलपुर, 1 फरवरी को अरवल, 10 फरवरी को पूर्णिया और 17 फरवरी को पटना में आयोग सुनवाई की प्रक्रिया पूरी करेगा। जन सुनवाई की प्रक्रिया में विद्युत विनियामक आयोग के अध्यक्ष और सदस्य मौजूद रहेंगे। वो दोनों ही तरफ का फैसला सुनेंगे, यानी कि आम जनता या उपभोक्ता बिजली बिल की बढ़ती कीमत के बारे में क्या सोचते हैं, उनका क्या पक्ष है, ये अध्यक्ष और सदस्य को सुनना है। और इसके साथ साथ साउथ और north Bihar power distribution company के अधिकारी भी अध्यक्ष और सदस्य के सामने अपना पक्ष रख पाएंगे, जिसके बाद आयोग के अधिकारी दोनों ही पक्षों के दलीलों को सुनने के बाद ये आखिरी फैसला लेंगे कि क्या बिजली की दर बिहार में बढ़नी चाहिए और अगर बिजली की कीमत में बढ़ोतरी होती है तो वो कितने रुपये की बढ़ोतरी होगी। पूरे मार्च महीने में सुनवाई की प्रक्रिया जारी रहेगी, जिसके बाद आखिरी फैसला 1 अप्रैल को सुनाया जाएगा। इन सभी बातों में एक नियम जो ज्यों का त्यों रहेगा वो ये कि सब्सिडी का नियम, जिस तरीके से पहले बिजली उपभोक्ता को सरकार सब्सिडी देती आई है वैसे इस बार भी सब्सिडी देगी। बाकी देखने वाली बात यह है कि बिजली बिल में कब तक बढ़ोतरी होता है। आप इस बारे में क्या सोचते हैं कमेंट बॉक्स में बताइएगा। आगे की तमाम खबरों के लिए जनता जंक्शन देखते रहिए। धन्यवाद।